हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब? मैं चिप्स खा रही हूँ क्योंकि मेरा बहुत सारा चिप्स खाने का मन है, क्योंकि मुझे आ रही है नींद। और जब मेरे को नींद आती है और मेरे को सोने का मन नहीं करता है तो मैं ये उटपटांग चीज़ें ही खाती हूँ। कभी चिप्स हो गया, कभी मैगी हो गई, कभी कुछ हो गया। लेकिन हेल्दी फ़ूड बहुत खाती हूँ तो मत बोलना कि ये सिर्फ़ चिप्स और मैगी पे ही रहती है। कोई कुकिंग नहीं आएगी। सिर्फ़ हम लोग बैठ के ऐसे वन टू वन बातें करेंगे। और मैं जो आज डीप क्लीनिंग का सॉल्यूशन बनाने वाली थी, मैं वो बनाने जा रही थी।
Naughty mama.
नॉटी बेटा।
Saying I can come in your videos. Starting intro without me.
मैंने इंट्रो इसके बिना किया। किया मैंने इसके बिना इंट्रो नहीं किया।
आज आज
आज किया। बाकी ब्लॉग्स में you are there every time
नहीं.
yes
Can I tell you one secret, guys?
hmm
Every time when she starts a vlog, she asks me to come and help her, but she doesn't say I can come in the intro. So,
क्योंकि मुझे बैक एंड पे भी कोई ना कोई हेल्प करने के लिए चाहिए। तो कभी कुछ पकड़ाना है, कभी कुछ पकड़ाना है तो मैं बोलती हूँ, आयान, मुझे ये दे दो, आयान, मुझे वो दे दो। बेचारा पीछे खड़ा होके मेरे को सब देता है। और जैसे ही ये पूछते हैं, मम्मी, मैं आऊँ वीडियो के अंदर? तो मैं कहती नो, एकदम नहीं आना है।
देखो
दिखाओ।
ये नहीं आने देती है।
तो ओ हो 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 मेरा बच्चा उदास हो गया है। और आज का हाँ तो अब मैं आपको बता रही थी जो weather आज हो रखा है यहाँ का बहुत अच्छा हो रखा है। खैर बारिश तो हर दूसरे तीसरे दिन हो रही है और उसी में मेरे घर पे हर दूसरे दूसरे दिन बनता है। कभी पकौड़े बन रहे हैं, कभी कुछ बन रहा है।
पर रेनी सीज़न में क्यों नहीं खाए Samosa?
वाह, क्या बात बोली, रेनी सीज़न में क्यों ना खाएँ Samosa. तो आज Samosa बनाएँगे इनके डैडी। करें?
मैं डैडी नहीं हूँ डैडी काम कर रहे हैं।
मैंने कहा इनके daddy,
Then why are you pointing at me? I'm not my daddy.
Ayan's daddy.
Then you should be pointing outside.
Yes तो जो डैडी Samosa बनाएँगे रेसिपी भी वही बताएँगे क्योंकि आज मेरा मन नहीं है। और मैं एक्चुअली एक डेढ़ घंटे से बोल रही हूँ, मेरे को चाय पिला दो, चाय पिला दो, चाय मिलती नहीं है।
Hmm.
कहते नहीं, पहले ये चीज़ बनाओ तो ही चाय मिलेगी, ऐसा कोई होता है। ये देखो ये देखो, दोनों जन ना एकदम, ये देखो पूरा का पूरा।
चाय तुम बना के पिलाओ।
चाय मैं नहीं बनाऊँगी।
क्यों?
चाय मेरे को पता है क्या होता है, चाय मुझे इन्हीं के हाथ की अच्छी लगती what
Stop! Stop! Samosa कौन बनाएगा?
मम्मा बनाएगी ऑब्वियसली
samosa daddy. So daddy help करेंगे।
हाँ।
चिप्स खाओगे?
फिर मामा ना।
नहीं। I don't eat junk food
It's not junk take बेटा।
Hey, it's fast. It's fast food.
Yes so मेरे, मैंने एक डील किया था।
<laughs>
चाय पिलाओ, मैं Samosa खिलाऊँगी। बोलो।
तब तो मैं फट से चाय बना देता हूँ उसमें क्या है?
फट से इन द सेंस पहले Samosa बनेगा फिर चाय।
नहीं चाय बना के रख देता
नहीं नहीं। यार ये आप लोग बताओ ऐसा कौन सी चीज़ होती है?
That was not a deal. When you said over here, देखो हमने एक डील स्टक किया।
दिखाओ। हम्म।
पापा चाय बनाएँगे और पिलाएँगे फिर मामा Samosa खिलाएँगे।
हम्म। तब तक चाय का तो कोई मतलब ही नहीं है।
बट आयान तो चाय पीता ही नहीं है। हम्म?
मैं कॉफ़ी पीता हूँ ना।
हम्म।
हाँ कभी कभी कॉफ़ी पीता है लेकिन इसका कोई मतलब है कि पहले चाय बना के रख दो और फिर तुम Samosa बना है?
बॉल है बॉल कैसे है ढोल?
नोच डालो।
तो लेट्स गो फिर हम लोग का अब Samosa तो बनाना ही पड़ेगा। तो चलते हैं हमारे मेरे यहाँ पे ये सब ही होता रहता है। तो अब चलते हैं हम लोग हमारे किचन में Samosa बनाने। तो चलिए, फिर हम लोग देरी नहीं करते, जब इसके पापा ने मान लिया कि वो हमको चाय पिलाएँगे तो फिर मैं Samosa के लिए क्यों ना करूँ? अच्छी अच्छी बीवी बन जाए आज जो मैं Samosa बनाने जा रही हूँ गाइस वो आप बहुत ध्यान से देखिएगा, उसमें मैं कुछ टिप्स और ट्रिक्स बताऊँगी, क्योंकि घर के जो समोसे होते हैं, मेरे पास बहुत बार कमेंट आता है कि हमारे समोसे में वो बबल्स आ गए थे, कुछ फूले नहीं अच्छी से, कुछ अलग अलग चीज़ें होती है। तो आज जो Samosa मैं बनाऊँगी, वो प्रॉपरली आपको बाहर जैसा टेस्ट देगा।
और देखो
उसमें आपके वो जो बूंदियाँ आ जाती, जो बबल्स आ जाते हैं, वो भी आपके नहीं आएँगे।
मम्मा मैं एक चीज़ दिखाऊँ? देखो मैं मम्मा से भी ज़्यादा टॉल हूँ।
बस। हाँ जी। तो यहाँ पीछे कुकर में मैंने चढ़ा दिया था हमारा आलू, और अब मैं आपको बताती हूँ इसके Samosa बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे दो कप मैदा। एक कप मैदा से मैक्सिमम छः समोसे बनते हैं तो मेरे को ज़्यादा समोसे बनाने थे तो मैंने दो कप मैदा ले लिया, उसमें नमक डाला है थोड़ा सा और घी डालें। आप यहाँ पे ऑयल एकदम यूज़ ना करें, यहाँ पे घी यूज़ करें, तभी आपको एकदम बाहर ज़्यादा क्रिस्पीनेस प्लस विदाउट बबल वाला Samosa बनेगा। और यहाँ पे मैंने डाला है अजवाइन हाथों से क्रश करके, ये भी आप अपने हिसाब से ले लें। और इनको मैं अच्छी से मिक्स करूँगी। पहले दोनों हाथों से अच्छी से आप रब कर लीजिए और उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आप इसको मिक्स कर लीजिए। तो देखिए जैसे मेरा पूरा रेडी हो गया था, अब यहाँ थोड़ा थोड़ा पानी डालूँगी मैं। और ये जो आटा है, ये हमें एकदम टाइट आटा लगाना है, जैसे हम लोग पूड़ी का डो लगाते हैं वैसा होना चाहिए। बहुत सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, एकदम टाइट डो होना चाहिए। और आप प्रेस करके देख सकते हैं कि आपका आटा ऑलरेडी टाइट है। अगर आपका डो टाइट ना हो तो उसमें आप थोड़ा सा और मैदा मिक्स कर लें। और यहाँ मैंने कढ़ाई ले ली है। प्लीज़ इग्नोर दिस कढ़ाई, मेरी कढ़ाई गंदी थी तो मैंने ये ली है। और इसमें मैंने डाला है ऑयल, दो चम्मच ऑयल, और उसके बाद मैंने डाला है थोड़ा सा सौंफ और एक चम्मच जीरा। और मैंने थोड़ी सी अदरक ग्रेट कर लिया था और एक ग्रीन चिल्ली डाला है मैंने। अच्छी से इसको सौते करेंगे।
और उसके बाद हम लोग डालेंगे हमारे बॉइल्ड एंड मैश्ड पटेटो। ये मैंने पहले ही बॉईल कर लिया था, उसको अच्छी से हाथों से मैश करके फिर इसमें डालें। मतलब जो दो कप मैदा है उससे आपके बारह तेरह समोसे बन जाएँगे। तो उसमें मैंने आराम से छः से सात आलू लिया है और फिर इसको मिक्स करके हम लोग इसमें मसाला डालेंगे। तो यहाँ मैंने डाला है half teaspoon red chilli powder, क्योंकि मैंने ग्रीन चिली ऑलरेडी यूज़ की थी और मेरा बच्चा इतना चिल्ली खाता नहीं है। धनिया पाउडर मैंने तीन से चार टीस्पून यूज़ किया है, क्योंकि जो हमारे बाहर जो समोसे मिलते हैं वो मेनली धनिया पाउडर का ही टेस्ट उसमें ज़्यादा आता है। हाफ़ टी स्पून मैंने अमचूर लिया है, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला एंड सॉल्ट लिया मैंने एज़ पर टेस्ट। और मैंने थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल दिया था और फिर इनको हम अच्छी से मिक्स कर लेंगे। और ये जो रेसिपी है प्रॉपरली समोसे वाले भैया से लेकर ही बनाई गई है। इन the end मैंने थोड़े से काजू डाले हैं, ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद तो आप ना डालें, लेकिन एज़ मेरी फैमिली को काजू हर चीज़ में पसंद आता है तो हम लोग काजू डालते हैं। फिर इसको टू मिनट अच्छी से गैस पे ही चलाएंगे, मिक्स करेंगे और जैसे ही आपका अच्छी से मिक्स हो जाए, क्योंकि इस मिक्सचर को बनने में पाँच से छः मिनट लगते हैं, आपको आलू को बहुत अच्छी से मिक्स करना है लो फ्लेम पे। फिर मैं इनको एक प्लेट में निकाल दूंगी ठंडा होने के लिए, तो ये रूम टेम्परेचर पे होने चाहिए। जो आटा हमने रेस्ट करने रखा था फॉर थर्टी मिनट्स वो हमारा रेडी हो गया है और आप देख सकते हैं इसमें वाइट वाइट पैचेस आने लग गए हैं। मीन्स हमारा आटा एकदम रेडी है समोसे के लिए। अगर आपके आटे में वो पैचेस ना आए तो आप इसको और टेन मिनट्स रेस्ट होने के लिए रख दीजिए। और फिर हम लोग इसको हाथों से ऐसे थोड़ा रोल करेंगे और फिर जो भी आपका नाइफ़ है या कटर है, यहाँ पे मैं तो पिज़्ज़ा कटर यूज़ कर रही हूँ, आप नाइफ़ से भी इसको आराम से कट कर सकते हैं। सो वो कट करने से क्या होता है, आपको आइडिया रहता है कि आपके कितने पीस Samosa इसमें बन जाएंगे। अब यहाँ देख सकते हैं एक पार्ट ऑफ डो से मेरे दो Samosa बनेंगे, क्योंकि हम उसको ट्रायंगल में वापस से कन्वर्ट करेंगे। और यहाँ पे हमने इसको अच्छी से रोल किया हाथों के बीच में और थोड़ा ऑयल लगा के रोलिंग पिन से हम इसको रोल करेंगे। और ये हमें तब तक रोल करना है जब तक आपका जो किचन का प्लेटफॉर्म है वो आपको दिखने ना लग जाए इसमें। तो बहुत पतला रोल करना है, जितना पतला आपसे रोल हो सके उतना पतला आप करिए। और इसमें क्या आपको जो साइड्स होते हैं वो भी प्रॉपर आपको प्रेस करके रोल करना पड़ेगा, क्योंकि कितनी बार चपाती में होता है कि हम लोग बीच से ही रोल कर देते हैं, बट फॉर Samosa ये टिप बहुत ज़रूरी होता है। तो आप देखेंगे थोड़ी देर में मेरा Samosa बहुत मोटा नहीं है, बहुत ज़्यादा पतला था। और आप देखिए जैसे कि मेरा पूरा प्लेटफॉर्म भी वहाँ पे दिख रहा है।
मतलब मेरा जो रोल हुआ है वो एकदम परफेक्टली रोल हो गया। और अब मैं इसको बीच से कट करूँगी, सो हमारे दो पार्ट बन जाएँगे। और इसमें ज़रूरी नहीं है कि आपको पूरा सर्कल Samosa ही करना है, आपको मेनली ओवल रखना है। सो क्या आपका Samosa परफेक्टली हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं एक पार्ट लूँगी और उसको जैसे हम लोग कोन बनाते हैं उस वे में बना के वाटर से स्टिक करेंगे। तो यहाँ पे एक साइड हमने टर्न किया, वहाँ पे पानी लगाया है थोड़ा थोड़ा, बहुत ज़्यादा पानी ना लगाएं, थोड़ा थोड़ा पानी लगा के उसको देखिए अच्छी से मैंने प्रेस करके चिपका दिया है। और ऊपर मैंने थोड़ा कोन का वो टच देने के लिए उसको भी प्रेस किया है। और यहाँ पे जो मेरी आलू की फिलिंग थी उसको मैं अच्छी से इसमें फिल कर दूँगी प्रेस करके। अगर आप इसमें अच्छी से प्रेस नहीं करते तो आपका Samosa साइड से खुल भी जाएगा और ऑयल भी अंदर जाएगा। तो जब आप आलू डालें तो अच्छी से इसको प्रेस करें। और फिर मैं इनको अब साइड से पूरा सील करूँगी और इसमें भी थोड़ा थोड़ा पानी लगाऊंगी। और देखिएगा, ध्यान से देखिए, यहाँ पे मैंने प्लीट्स टाइप banaya है एक टर्न मार के। ये करना बहुत ज़रूरी है, इससे आपका Samosa एकदम भी नहीं खुलता है। और फिर इसको हम लोग साइड में रख देंगे एक ट्रे में। सेम वे मैंने इसमें भी किया, उतना ही पतला रोल करके और वाटर से मैंने कोन बना के थोड़ा वाटर से स्टिक किया है। और फिर फिलिंग आपको अच्छी से करनी है इसके अंदर और वापस हम लोग पानी से इसको सब जगह से सील कर देंगे। और वो जो बीच में मैंने थोड़ा सा टर्न करके सील किया था वो भी कर देंगे। तो ये करना बहुत ज़रूरी है। तो इन तीन चार चीज़ों का ध्यान आप बहुत रखें। और जब मेरे सारे समोसे मैंने बना लिए और उसके बाद सब समोसों को एक टॉवल से ढक के मैंने ट्रे में टॉवल से कवर करके फ्रिज में फॉर हाफ एन आवर रखा था। अगर आपके पास काफ़ी टाइम है तो आप काउंटर टॉप पे या उसको कवर करके for one and half hour रखें। सो यहाँ पे मैंने ऑयल गर्म होने रख दिया था और ऑयल मैंने लो फ्लेम पे ही गर्म होने रखा था, बहुत हाई पे नहीं, क्योंकि अगर आप बहुत ज़्यादा गर्म पे समोसे डालते हैं तो आपके बबल्स पक्का आएंगे। जो हम लोग गरम तेल करके पहले पकौड़ियाँ डालते हैं फिर उनको कम करते हैं, वो मेथड अलग होता है, समोसे का अलग होता है। तो Samosa आपको एकदम लो फ्लेम पे ही डालना है और इसको कुक होने के लिए 15 टू 20 मिनट्स लगता है और वो भी आपको लो फ्लेम पे करना है। तो प्लीज़ आप बहुत जल्दी मत करिएगा कि तेज कर दे आप गैस और आपका सिर्फ समोसे में बबल्स ही बबल्स हो जाए। ये बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स है जो आज मैंने आपके साथ शेयर की है। तो आप देख सकते हैं अब मेरा कैसे ब्राउन कलर होने में हो गया है। अभी भी इसको काफ़ी टाइम है क्योंकि मैं लो फ्लेम पे फॉर 20 टू 25 मिनट्स इसको कुक करूँगी। और आप, मैंने आपको बताया था ये मैंने फ्रिज से निकाला था आफ्टर 30 मिनट्स, फिर इसको इसमें डाला।
अभी मैं रखती हूँ क्योंकि हमारी चाय भी रेडी है और हम जा रहे हैं Samosa खाने। सो गाइस देखो उधर से बैठ के कैसे हमें देख रहे हैं। हाय सो
और हमारा Samosa रेडी हो गया।
और हमने उसको खा लिया।
खा लिया।
और सीरियसली बहुत यम्मी Samosa बना था। आप भी उसको बना के खाइए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए वो कैसा बना था।
और और कैमरा में पापा क्यों बहुत छोटे लग रहे हैं?
I don't know हाँ सो ये सब था और आज का वीडियो हम यहीं पर एंड करते हैं।
हेलो। मेरे को नहीं होना चाहिए।
इसको एंड करने का मन ही नहीं है वीडियो, लेकिन अभी इसको करनी है पढ़ाई, इसीलिए हम आज का वीडियो यहाँ पे एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं कल के वीडियो में। Till then bye bye.
Bye
So nicely bye, smiley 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 smiley.
bye bye.